अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपकी एनर्जीज होंगी, क्या आपके Partner की एनर्जीज रहेंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप जून मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं, तो let me tell you, I am Kiran Shahppuri and I am a tarot card reader, astrologer, psychologist, NLP practitioner, hypnotherapist and a relationship expert. और ये आप लोगों के लिए जून 2023 की लव टैरो रीडिंग है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपके नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो इंतज़ार किस बात का है, चलिए जी आपकी लव लाइफ जून मंथ के लिए देखते हैं। चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं कैंसेरियंस, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है प्रॉमिस। और ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे प्रॉमिस का मतलब सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर प्रॉमिस आप खुद से कर रहे हैं। होता है ना, हम खुद को बोलते हैं कि भाई अब आगे से हम ये ना कभी भी नहीं करेंगे, या फिर आगे से हम बहुत डिसिप्लिन तरीके से इस चीज़ को करेंगे। तो कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर कुछ कैंसेरियंस खुद से एक वादा कर रहे हैं, खुद से एक प्रॉमिस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने Partner से प्रॉमिस कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner से कोई प्रॉमिस, कोई वादा चाह रहे हैं, या फिर आपके Partner ने कोई आपसे प्रॉमिस किया, आप उसके बारे में सोच रहे हैं। और देखिए यहाँ पे ज़रूर रिंग बनी हुई है प्रॉमिस के कार्ड में, लेकिन किसी भी तरीके से किसी भी लेवल का प्रॉमिस हो सकता है। और हो सकता है कि अगेन कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपका रह रहा है, इसी प्रॉमिस की वजह से एक यू नो अच्छी फीलिंग आपको हो रही है या फिर एक उम्मीद आपकी बन रही है, आप होपफुल हो रहे हैं। अगर किसी चीज़ को लेकर बहुत कंफ्यूजन थी तो एक डायरेक्शन भी आपको मिलती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए मिड जून के लिए यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो कुछ कैंसेरियंस over enthusiastic, over excited किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपका एंथुजियाज्म, आपका एक्साइटमेंट बहुत लो हो रहा है और दोनों ही सिनारियों में कहीं एक इमेच्योर सी एनर्जीज कैंसेरियंस आपकी रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि किसी message, phone call, email, news का आप वेट कर रहे हैं। जाहिर सी बात है ये Relationship की रीडिंग है तो Partner से ही related again news, phone call, message, email का आप वेट करते हुए दिख रहे हैं, नहीं मिल रहा है। और इसीलिए शायद यहाँ पे स्टैंडर्ड्स एंड बाउंड्रीज का कार्ड कहता है कि आप एक बाउंड्री बनाना चाह रहे हैं, आप एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं।
और थोड़ा सा अगेन एक इमेच्योर एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। एंड कहीं देखिए एंड जून के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि आप एक पॉज ले रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जब तक अब आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होंगे, हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट नहीं होंगे, हंड्रेड परसेंट सिक्योर नहीं फील करेंगे, तब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे। और डीपर लेवल के लिए पार्टनरशिप का कार्ड कहता है कुछ कैंसेरियंस को लिटरली ऐसा भी लग सकता है कि आप ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या फिर आपकी तरफ से ज़्यादा एक अगेन मैं कहूँगी यू नो पहल रह रही है Relationship के लिए और Partner की तरफ से इतना नहीं रह रहा है। और देखिए आपके Partner के कार्ड्स में देख भी पा रही हूँ कैंसेरियंस, तो कहीं कुछ टाइम से जून स्टार्टिंग में उनकी तरफ से उतना एक एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं रह रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आपको ऐसा लग सकता है कि भाई दोनों तरफ से इक्वल एक गिव एंड टेक होना चाहिए या अदरवाइज़ भी सामने से भी उतना ही एक एंथुसियाज्म एक्साइटमेंट होना चाहिए, तभी आगे बढ़ने का फ़ायदा है। और इसीलिए या फिर देखिए कोई और रीज़न भी हो सकता है कैंसेरियंस, जून एंड में आप थोड़ा सा पॉज लेकर commitment, stability, security, surety, safety पे ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड बहुत ही क्लियरली आपके Partner की तरफ से एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ की बात करता है, यानी कि वो अपफ्रंट होके कुछ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, कहीं यू नो कुछ चीज़ों से बचते बचाते दिख रहे हैं। और ये कार्ड देखिए चीटिंग का भी है, तो कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि या तो देखिए वो किसी भी लेवल पे चीट कर रहे हैं, और मैंने हमेशा कहा है कैंसेरियंस कि चीटिंग हमेशा you know किसी और की तरफ आप अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपके Partner अट्रैक्ट हो रहे हैं, उस रीज़न की वजह से नहीं होती है। चीटिंग जब आप हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहे होते हैं मन से, you know एक अदरवाइज़ भी, तो भी वो एक अनफेयर एनर्जीज ही कहलाती हैं। तो या तो आपके Partner की ऐसी एनर्जीज़ हैं या फिर आपके Partner आपकी तरफ से ऐसा महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए उनको इस चीज़ की रियलाइजेशन है कि आप दोनों का कनेक्शन you know एक हायर पर्पस की वजह से है, उसका एक हायर मीनिंग भी है। लेकिन देखिए कहीं मिड जून के लिए डेविल रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक प्रेशर, एक स्ट्रेस, एक टेंशन वो ले रहे हैं। और देखिए ये सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन यहाँ पे डेविल के नीचे राउंड एंड राउंड का कार्ड कहता है आपके Partner को ऐसा लग सकता है कैंसेरियंस की चीज़ें ना आगे नहीं बढ़ रही हैं, बहुत कोशिश करके, बहुत एफर्ट करके आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक या फिर ये आपके Partner की एनर्जीज़ हैं तो उनके लिए हो सकता है आगे बढ़ते हैं इस Relationship में या फिर इस Relationship से। और कहीं देखिए फिर जहाँ से शुरू किया वहीं पर ही आ जाते हैं। तो चीज़ें ना एक ही लेवल पे, एक ही जगह पे गोल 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 घूमते जा रही हैं, नेक्स्ट लेवल पर नहीं जा रही हैं। ये एक उनका स्ट्रेस टेंशन का रीज़न रह सकता है। अदरवाइज़ देखिए डेविल का कार्ड कहीं ऑब्सेसिव एनर्जीज़ की बात करता है, पॉजेसिव एनर्जीज़ की बात करता है, तो ये भी आपके Partner या कुछ कैंसेरियंस के Partner महसूस कर सकते हैं। थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग कैंसेरियंस हो सकते हैं, अपने तरीके से चीज़ें चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं एंड जून के लिए एस ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इमोशनली लो फील कर रहे हैं। कहीं देखिए कुछ चीज़ों को नए सिरे से शुरू करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। एंड इसके लिए भी सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। रोज़ कलर्ड ग्लासेस का कार्ड कहता है कि कैंसेरियंस आपके Partner ना हर चीज़ को बहुत लाइटली ले रहे हैं। होता है ना, आजकल मैंने बहुत ज़्यादा देखा है लोग पॉजिटिव थिंकिंग में बिलीव करते हैं, which is a very very good thing, लेकिन with due apologies and respect positive thinking का मतलब बहुत कम लोग जानते हैं। पॉजिटिव थिंकिंग का मतलब लोग ये समझते हैं कि भाई जो चीज़ ठीक नहीं है, नेगेटिव है, उसको भी आप पॉजिटिवली देखो। This is not positive thinking. Positive thinking is जो भी सिचुएशन जैसी भी है, अच्छी बुरी, उसको हम एक्सेप्ट करें और उसको हम कैसे पॉजिटिवली डील करें। मतलब हम उस नेगेटिव सिचुएशन को लेकर मायूस ना हों, हम यू नो डीमोटिवेटेड ना हों, हम बहुत मोटिवेशन के साथ फिर भी उसी तरीके से चीज़ें करें। तो यहाँ पे आपके Partner की एनर्जीज लग रही हैं कि नेगेटिव चीज़ों को भी पॉजिटिव तरीके से देखना और उसको फिर जस्टिफाई करना कि भाई ये तो पॉजिटिव थिंकिंग है या फिर पॉजिटिविटी एक वो मेंटेन करना चाह रहे हैं, और ये एक रीज़न रह सकता है। या फिर अदरवाइज़ भी नए तरीके से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, और कहीं इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी इमोशनली लो आपके Partner महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून स्टार्टिंग ठीक ठाक जाती हुई दिख रही है, जहाँ पे आपके Partner के लिए हमने देखा कि वो एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ में हैं, कुछ चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, बट इसके बावजूद भी एक लव, केयर, अटेंशन रहता हुआ दिख रहा है। और ये भी हो सकता है कैंसेरियंस कि ये लव, केयर, अटेंशन आपकी तरफ से आपके Partner के लिए ज़्यादा है। देखिए कहीं एम्प्रेस मदरली एनर्जीज़ की बात करती है और कैंसेरियंस आप लोग तो माने ही जाते हैं एक बहुत ही मदरली अफेक्शन के लिए, तो वो आपकी तरफ से हो सकता है आपके Partner के लिए रह रहा है। और जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए किसी चीज़ को लेकर एक येस नो येस नो भी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक के मन में चलता हुआ दिख रहा है, यानी कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं। सैटन शीट सिडक्शन का कार्ड कहीं फिजिकल कनेक्ट, फिजिकल इंटीमेसी की भी बात करता है, जो कि या तो जून मिड में या जून मंथ में हो रही है या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पर ये कार्ड शादी की बात करता है, तो हो सकता है कि शादी के बारे में कुछ कैंसेरियन सोच रहे हैं या फिर एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी लाने के बारे में सोचा जा रहा है। और रिलीजन, सोसाइटी, जो भी घर के बड़े हैं उनके ऊपर ज़्यादा फोकस करा जा रहा है या फिर उनके बारे में भी सोचा जा रहा है, या इन चीज़ों की वजह से छोटे-मोटे इश्यूज़, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं। और ओवरऑल के लिए देखें कैंसेरियंस, तो आप या आपके Partner किसी चीज़ को लेकर बहुत रिजिड, बहुत फिक्सेटेड हो रहे हैं। जैसे बोलते हैं ना कि एक ज़िद सी पकड़ ली है जहाँ पे you know बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं होना चाह रहे हैं। ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन ये स्टबन, ज़िद और बहुत ही फिक्सेटेड वाली एनर्जीज आपके Partner की ज़्यादा दिख रही हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे डेविल का कार्ड है। और आपके लिए देखिए यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड एक फ्लेक्सिबिलिटी की बात करता है, एक बहुत इनोसेंट एनर्जीज की बात करता है। तो फिर से देखिए ये वाली एनर्जीज आपके Partner की दिख रही हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक पॉज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लेते हुए दिख रहे हैं, और ये आपके लिए ज़्यादा दिख रहा है कैंसेरियंस, जहाँ पे आगे बढ़ने से पहले अच्छे से चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि ऐसा लग सकता है कि भाई क्रॉस रोड्स पे खड़े हुए हैं, अब यहाँ से आगे क्या डायरेक्शन लें, क्या कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए, उसके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। और ये किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो सकता है, लेकिन सेवन ऑफ पेंटिकल्स के नीचे लॉन्ग टर्म का कार्ड कहीं long term commitment, long term stability, marriage, engagement, live in या फिर इस तरीके की किसी भी चीज़ से रिलेटेड you know एक सोच, एक प्लानिंग, एक डिसीजन, एक चॉइस के बारे में सोचने की या लेने की बात कर रहा है। और देखिए ये इतना आसान नहीं होगा, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट, थोड़ा सा चैलेंजिंग भी रहता हुआ दिख रहा है। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए जून 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।